दियर एस्पिरेंट्स, गूड इविनिंग, वेलकम टो आवर ओफिसियल यूट्यूब चैनल जीका, जीनियास इंस्टिट आप कॉम्पेटिर एस्पिरेंट्स के यूट्यूब चैनल पे आपका सुवागत हैं, फ्रेंड्स, आप लोगों का प्यार और रिक्वेस्ट है जिस आज वही रास्ते पे हम लोग आजी रहें, निउकमर स्टूडेंट्स, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस चैनल के ग्रोथ के लिए आप लोगों का सापोर्ट चाहिए, आज मैं सुरू करने जा रहा पहला कुश्चिन बहुत बार कमपिटिटिव एक्जरमिशन में आ चुका है, 999 पुर्णग 97 by 99 into 99, देखिए यह जो कुश्चिन है, यह कुश्चिन बहुत बार आया है, बहुत बार यह कुश्चिन आया है, तो हम लोग इसको कैसे करेंगे, देखिए, पहले एक तो पेन लेते हैं, आप देखिए, कैसे को जल्दी से बनाएं हम लोग, यहाँ पर कितना 9 है, बोलिए दोस्तों, 2 9 है, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर 2 9 लिग देंगे, 2 9 लिग देंगे, और यहाँ पर देखिए, कितना 9 है, यहाँ देखिए, 3 9 है, तो हम लोग क् तिन जिरो लिख देंगे तिन जिरो ओके आप माइनस फर्स बैकेट यहाँ पर हर कितना है 99 दिनमेंटर है 99 और अंग्स कितना है 97 मतलब क्या किये फिर से हम इसको रिपीट कर रहे है यहाँ देखिए हम बोले कि राइट साइड में कितना नौ है दो नौ तो हम यहाँ पर दो नौ लिख दिए यहाँ पर लेट साइड में कितना नौ है तीन नौ है देखिए हम यहाँ पर तीन जिरो लिख दिए माइनस डिनमेंटर माइनस निमेंटर ऐसे हम यहाँ पर कर दिए तो कितना आएगा मेरा आंसर यहां पर तो दो आ गया 99 minus 97 दो आ गया आप इसको minus करते हैं 8 9 9 8 9 ए हो गया answer दो second में यह answer आ गया देखिए इसी step को हम यहां पर दिखा है आप लोगों को देखने के लिए आप लोग ज़स देखिए क्या किये यहां पर 99 जो है 2 9 यहां लिख दिए यहां पर 3 9 था वो यहां पर 3 0 लिख दिए minus denominator minus numerator तो answer आ गया 9 8 9 9 8 इसी question को basic में अगर करते हैं तो देखिए अगर basic में भी करते हैं अगर हम लोगों को multiplication आता है तो एक question भी 2 3 second में कर सकते हैं हम लोग देखिए यहां पर क्या है बोली तो दोस्तों जो पुर्णांग है यहां पर क्या है plus है ना into है देखिए यहां पर plus है बहुत स्टुडेंस बोलता है कि यहां पर into है लेकिन नहीं देखिए 2 पुर्णांग 1 बटद 2 है तो दो पूर्णनंग एक बटा दो का मतलब क्या है सोची मुझे आप धाई बिस्कूट दिये पहले दो बिस्किट दिये उसके बाद मुझे और हाप बिस्किट दिये मतलब यहाँ पर क्या है यह प्लास है ठीक न 9 x 99 प्लास 97 x 99 97 x 99 into 99 into 99 अब क्या होगा, E 99 E 99 कर जाएगा तो क्या रहेगा देखिए यह जो math है यह जो multiplication है यह आप लोगों को हम जो पिछले वीडियो है उसमें सिखा आयते हैं आप लोगों को क्या बोले थे ओ ट्रिक 99 के साथ एक minus कीजिए तो कितना आएगा 98 आएगा 98 आप 999 से 98 को minus कर दीजिए तो कितना आएगा 9 से 8 minus करने पर आएगा 1 नौ से 9 minus करने पर आएगा 0 और यह 9 ऐसे आजाएगा 98 901 प्लास यहाँ पर है मेरा 97 अब एड़ कर दीजिए कितना आएगा 7 प्लस 18 यहाँ पर आगया 9 फिर आगया आपका यहाँ पर 9 फिर 8 98 998 कितना देर लगई दोस्तो देखिए हम PTP में दिखाएं आप लोगों को ओई चीज यहाँ पर क्या है यहाँ पर मेरा प्लास है यहाँ पर प्लास है और बदेखाएं आप लोगों को और पिछले वीडियो में जो हम दिखाएं थे उसको फिर से यहाँ और recap कर दिये, देखिए हमें ही सिखाय थे न, 8, 7, 5, 6, 2 के साथ एक minus कीजिए, तब का आएगा 8, 7, 5, 6, 1, आप ये 8, 7, 5, 6, 1 को इससे minus कर दीजिए, ये आ जाएगा multiplication, बस आपका 2 सेकेंड में answer हो जाएगा अगर multiplication आपको जल्दी से आता है, next question है, multiplication of 2 digit numbers, whose difference is 10, and have 5 at unit place, मतलब क्या है दोस्तों, अगर unit digit का difference 10 होता है, तो हम लोग कैसे करेंगे इसका multiplication, अगर ये trick हम लोग याद रख सकते हैं, तो ऐसे बहुत सरा question आपको मिल सकता है, जैसे 105, 115, कैसे करेंगे इस type का math को, देखिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोगों को 75 लिगना है, last में 75 लिगना है right hand में, और क्या करेंगे, यहाँ पर 4 जो है, इसके साथ एक add कर देना है आपको, तो 3 into 5 कितना हो गया, 15, चलिए, next जो question है देखिए, 45 into 55, कैसे करना है देखिए, यहाँ पर एई करेंगे, कि आपको पहले 75 लिगना है, पहले कितना लिगना है, 75 और उसके बाद, यहाँ पर 5 को 6 मानना है, 6 into 4 कितना होगिया, 24 65 into 75 देखिए दोस्तों, क्या करना है, पहले आपको 75 लिगना है, 75 लिगने के बाद, साथ के साथ एक add किजिए, 8 हुआ, 8 into 6, 48, कितना एजी है, एक इने कब होगा, देखिए, हम यहाँ पर आपको बोल दिये, multiplication of two-digit number, whose difference is 10, and have 5 at unit place, ओके, next math, multiplication of two-digit numbers, having the same number at 10th place, and the sum of unit place digits is 10, मतला, देखिए, यह जो 10th place है, यह 10th place आपका सेम रहेगा, 10th place आपका सेम रहेगा, जैसे 4, 4, like 45, 45, 42, 48, 62 अगर होगा तो 68, 63 होगा तो 67, क्योंकि unit place का add होगा 10, और मेरा 10th place सेम रहना चाहिए, इस trick के लिए, तो क्या करना पड़ेगा, जो unit digit है, जो last का digit है, उसको multiply करेंगे, 6 into 4, यह पर 6, और 4 में multiply करेंगे, तो कितना आगया देखिए, 24 आगया ना, 24, आप क्या करेंगे, इस 4 के साथ, एक add करेंगे, 5, 5 into 4, कितना होगया, 20, देखिए, हम total यह पर लिग दिए विस्तर से, देखिए, हम point भी दे दिए, multiply the last two digits at unit's place, 4 and 6, it becomes 24, write this at the right side end, second multiply 4 with next number 5, it becomes 20, then write this at the left side end, चलिए, example देखिए, 36 into 34, पहला condition देखिए तो, match कर रहा है या नहीं, 4 plus 6, देखिए 10, ठीक है, और यह 10th places का same है, तो हम लोग यह trick लगा सकते हैं, जो trick अभी हम लोग सीख रहे हैं, 4 into 6, जो ही काई वाला अंख है, 4 into 6, कितना होगया, 24, देखिए, यह आपर 24 होगया, आप करना क्या है, यह जो 3 है, यह जो 3 है, इस 3 के साथ 1 add करना है, 4 into 3, कितना होगया, 12, चलिए, 52 into 58 होई है, 8 into 2, कितना होगया, 16, अभी इस 5 के साथ 1 add करना है, 6, 6 into 5, 30, चलिए, same math है, यह आप लोग देख लिजिए, आज का वीडियो थोड़ा छोटा बनाया हैं, टाइम थोड़ा कम था, आप लोगों को समझ में आया, यह यह आसा राखते हैं, थाखते हैं,